मॉर्निंग गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक ही होंगे सब लोग। अपने अपने घर पे रहकर पढ़ाई करिए। ये कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ही दिक्कत भरी पढ़ाई चल रही है ना सब लोगों की, कि अच्छी भरी है? दिक्कत होती होगी। दिक्कत तो नहीं होती, घर ही पे रहते हो तो क्या दिक्कत होती है? घर में खाओ, पढ़ो, ठीक है, खाओ, खेलो, सो, और कुछ काम तो है नहीं रहता। चलो देखते हैं। <clears throat> हम अभी हम पढ़ रहे थे 1.1 पढ़े थे उस दिन, 1.1 के कुछ सवाल किए थे, कुछ सवाल बाकी रह गए थे, ठीक है। तो आज हम उन्हीं सवालों को से आगे शुरुआत करते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। जैसे कि आपको बताया जाएगा कि कोई आपसे पूछ ले कि दिखाइए, क्वेश्चन क्या दिया गया, दिखाइए कि, दिखाइए कि प्रत्येक धनात्मक, प्रत्येक धनात्मक, धनात्मक विषम संख्या, विषम संख्या, विषम संख्या को फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप में, के रूप में लिखा जा सकता है, सकता है, लिखा जा सकता है। अब देखिए, ये हमारा कहने का मतलब ये है कि अभी दिखाना है, हमें कुछ और नहीं करना है, बस ये दिखाना है कि ये पहली बात तो इसमें ये देखना है विषम पूर्णांक, सम विषम भाज्य अभाज्य, ठीक है। इसके बारे में आपको थोड़ा सा मैंने बताया था कि आप नाइन्थ का, नाइन्थ क्लास का पहला लेक्चर देख लीजिएगा, संख्या पद्धति जिसे मैंने उसमें बताया था, संख्या पद्धति मैंने सम विषम परिमेय अपरिमेय मतलब वास्तविक सारी संख्याएं उसमें मैंने बताई और समझाया भी था आप सभी को। तो उस चीज़ को आप ज़रूर देख लीजिएगा उस वीडियो को, उसके बाद ही विषम सम विषम समझ में आएगा। अगर नहीं आ रहा तो हम थोड़ा सा बताएंगे तो वही, ठीक है। विषम संख्या क्या होती है? वह संख्या जो दो से विभाजित नहीं होती, वह संख्या जो दो से विभाजित नहीं होती वो क्या होती है? विषम होती है। वह संख्या जो दो से, दो से क्या होती है, विभाजित हो जाती है, वो क्या कहलाती है? सम संख्या कहलाती है। तो अब यहाँ पर देखिए, ये कह रहा है four Q plus one four Q के रूप में लिखा जा सकता है, तो हाँ लिखा जा सकता है। तो पहले आप लोग ये देखिए, आप लोग एक चीज़ पढ़े थे, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ये तो दिया है, यही दिया है ना, यही तो होता है। और यहाँ पर क्या दिया है, फोर क्यू, यहाँ पर क्या है, four Q, four Q plus one, four Q plus three. तो यहाँ पर हमारी संख्या क्या हो गई, फोर क्यू प्लस, अब यहाँ पर देखिए, सॉरी, यहाँ पर जो हमारा नंबर दिया है, तो पहले आप यहाँ से लिखना शुरू करिए, zero one two three four, ये संख्याएं हैं हमारी, ये हमारी संख्याएं हैं। अब इसमें आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये क्या पूछा है, विषम। तो आप पहले बताइए, जीरो हमारा विषम है, नहीं है। टू विषम है, नहीं है। फोर विषम है, नहीं है। तो हमारी कौन कौन सी विषम संख्याएं हैं, एक और तीन, एक और तीन। तो हम मान लेते हैं P बराबर, P बराबर four Q plus one, four Q plus one. यहाँ पर क्यों, यहाँ लिख लीजिएगा, शेष एक रखने पर, क्योंकि जीरो रखेंगे तो हमारी सम संख्या आ जाएगी, तो लिखेंगे क्या, P बराबर फोर क्यू प्लस वन। अब देखिए दो नहीं रख रहे हैं क्योंकि सम संख्या है, शेष तीन रखने पर P बराबर फोर क्यू प्लस, ये मत समझिएगा कि सर इनको नहीं रखे हैं, देखिए रखने से हमारा मतलब भी नहीं है, क्योंकि हमें लिखना उतना है जितना हमारे पेपर में पूछेगा। सम पूछेगा तो हम एक और तीन नहीं लिखेंगे, जीरो दो चार तीनों लिख डालेंगे, सॉरी जीरो नहीं लिखेंगे, दो चार लिख डालेंगे, ठीक। अगर जो चीज़ पूछे उसके अकॉर्डिंग हमें लिखना पड़ता है। हम तो पूरा लिख देंगे, पूरा ब्लैक वाइट बोर्ड भर देंगे, लेकिन कोई मतलब नहीं है भरने से। आपको मतलब जो आपको कहा जाए वही चीज़ निकालिए ना, क्या दिक्कत है हमें, वही चीज़ करिए जो कहा जाए। अब कह दिया आपको जाना है, चकिया जाना है, तो अब आप क्या जाएंगे, पहले इधर भगवतपुर होते हुए बमरौली होते जाएंगे क्या, कि सीधा इधर से निकल जाएंगे? सीधा इधर से जाएंगे ना चकिया। चकिया जानते हो ना, सब लोग जानते होंगे। चकिया का नाम क्यों आ गया, क्योंकि हम वहीं रहते हैं, ठीक है। यही इस तरह दिखाना रहेगा आपको। चलिए अब थोड़ा सा मज़ेदार क्वेश्चन आ रहे हैं, उसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है, मज़ेदार धमाकेदार। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि निम्नलिखित गुणनखंड को गुणनखंड वृक्ष में लुप्त संख्याएं ज्ञात कीजिए। पहले मैं एक ध्यान समझिएगा, मैं बना रहा हूँ, सही बनाऊंगा, उसके बाद आप करके भी दिखाऊंगा। थोड़ा सा आप लोग धैर्य रखिए, जल्दबाजी मत करा करना।
ये देखिए यहाँ पर कुछ नहीं लिखा, यहाँ पर लिखा है पाँच, यहाँ लिखा है पाँच, यहाँ लिखा है दो और यहाँ लिखा है तीन। अब ये बताना है, ये क्या लिख लीजिए, पहला क्वेश्चन लिख लीजिए, निम्न लिखित गुणनखंड वृक्ष में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए मैं हिंदी के टीचर तो हूँ नहीं, हूँ मैथ का टीचर, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हिंदी अगर गलती उसके लिए सॉरी, लेकिन लगभग गलती नहीं होगी, फिर भी आप लोग उसको नोटिस मत करना, ठीक है। <clears throat> और एक चीज़ और, कुछ लोग बोल रहे थे कमेंट में कि सर उन्नति प्रकाशन पढ़ाइए, उन्नति प्रकाशन। देखिए प्रकाशन जो हो, प्रकाशन सर से मतलब नहीं होता है। प्रकाशन चाहे जिस बुक का पढ़ोगे, चाहे उन्नति पढ़ो, चाहे अरिहंत पढ़ो, चाहे बालाजी पढ़ो, चाहे मनोहर रे पढ़ो, सभी रूल एक ही होते हैं, उसमें कोई अलग रूल नहीं है कि मनोहर रे अलग रूल दे रहा है, अगर इसको लगाना तो मनोहर रे अलग बताएगा कि मनोहर रे तीन दूनी छः नहीं तीन दूनी बारह पढ़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। मनोहर रे भी तीन दूनी छः पढ़ेगा, थ्री टू जा सिक्स पढ़ेगा, अरिहंत भी थ्री टू जा सिक्स पढ़ेगा और उन्नति भी थ्री टू जा सिक्स पढ़ेगा। मतलब सवाल चाहे जो हो, प्रकाशन यहाँ पर कोई मायने नहीं रखता है। वो आप लोग पिछली बार भी बताया था मैं आप लोगों को, उन्नति प्रकाशन के कुछ क्वेश्चन एरर भी हैं, जो मुझसे पढ़े बच्चे जानते भी हैं, समझदार हैं कि वो कुछ एरर भी दिया है। तो इसीलिए मैं सही बुक्स, ऐसा नहीं है मैं अच्छी बुक से आप लोगों को क्वेश्चन ला के दे रहा हूँ, और ऐसा नहीं है कि आपको हंड्रेड परसेंट श्योर कह रहा हूँ कि जो क्वेश्चन पढ़ाऊँगा वो पेपर में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। इतना ध्यान देना, अगर ना मिले तो आप दोबारा जब फिर मिलिएगा बताइएगा, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेंगे। महामारी कब तक रहेगी? जब तक रखेंगे भगवान जी। भगवान जी को जानते हो? चलो ठीक है। देखो इसको संख्या यहाँ निकालना, यहाँ निकालना, यहाँ निकालना है, तो सबसे पहले आप लोग कैसे करेंगे ये बताइए। अच्छा दो बना लेते, दूसरा बना ले, फर्स्ट हो गया इसका, दूसरा भी देख लो, जैसे बना बना देते हैं। ये बॉक्स बना गया, ये बॉक्स बन गया, इसमें दो बन गए, ये थ्री सेवन टू, ठीक, एक और बन जाए थर्ड नंबर, सॉरी इस तरह लिखना, इस तरह लिख लो थ्री, फिर वन फाइव सिक्स टू, चलिए देखिए, अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब इस तरह तो यहाँ कोई संख्या लिखी नहीं कि इसको हम यहाँ से डिवाइड करते चले जाएं। जब ऐसे सवाल दिखें तो आप तुरंत उठाइए यहाँ से थ्री टू जा, इन दोनों के बीच किसका साइन होता है, मल्टीपल का, थ्री टू जा सिक्स, फिर इनके दोनों बीच में लगाइए, यहाँ कितना होगा थर्टी, यहाँ पर कर लीजिए कितना हो जाएगा वन फिफ्टी। नहीं समझ में आया? थ्री टू जा सिक्स, जहाँ पर मन दोनों गुणा किया जाए उसी बॉक्स में भरना है, इन दोनों गुणा करके इस बॉक्स में भरना है, इन दोनों गुणा करके इस बॉक्स में भरना है। मतलब जिस बॉक्स से, जिस बॉक्स से संख्याएं तोड़कर निकाली गई हैं उन्हीं बॉक्स में संख्याओं को भरना है, ठीक है। जैसे क्या बोला, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी और थर्टी फाइव जा वन फिफ्टी, ठीक। तो कहने का मेरे मतलब ये है कि अगर मान लीजिए ऊपर से कर दे तो ऊपर से करने का इसमें तो दिया नहीं, डायरेक्ट इस तरह दिया है, तो इसमें भी वही सवाल होगा। तो इसके लिए आप कैसे करेंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू, ठीक। अब यहाँ पर संख्या दी क्या है, अब देख लीजिए यहाँ पर एक संख्या खाली किया है, तो अब देखिए यहाँ पर दोनों का, इन दोनों को गुणनखंड करके गुणा करें तो वन इतना आया, थर्टी नाइन टू जा सेवेंटी एट होता है, तो कितने थ्री, कितने बार ले जाएं कि थर्टी नाइन आए, कितनी बार ले जाएं थर्टीन को कि थर्टी नाइन आए, तो थ्री टाइम्स ले जाएं। कितने टाइम्स ले जाएंगे, थ्री टाइम्स ले जाएंगे, ठीक है। इस तरह इसको बनाना था, इसको तो आसान था सब कर लोगे, लेकिन बताना था हमारा काम। ये गुणनखंड वृक्ष है, आपसे कोई पूछे गुणनखंड वृक्ष करके गुणनखंड करिए तो आप इसी तरीके से करेंगे। अभी तो हम ये था, इसको हम उस रूप में लिखे थे, लुप्त संख्याएं ज्ञात करना था। अब एक संख्या सवाल और है, जैसे कह रहा है यक्स यक्स वाई, सवाल गलत लिखा है क्या लग रहा है अभी, सवाल लगने से पहले समझ में आ रहा है कुछ मिसप्रिंट कर लिए क्या हम लिख लिए थे। चलो सवाल देखने से पता ही चलेगा, ऐसा नहीं है। पाँच तीन सौ इकहत्तर, वाई और जेड। ये नीचे दिख रहा है, एक मिनट देखने दीजिए, नीचे दिख रहा है कि नहीं, एक मिनट होल्ड रखिए। हाँ दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, देखना था ना कि दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। ठीक है, तो अब चलिए देखते हैं, ये सवाल है, सवाल है बवाल है, क्या दे देखते हैं। चलिए, ये जो सवाल दिया गया है वाई इंटू जेड, यहाँ पर कोई संख्या तो नहीं दी गई है, है ना। अब यहाँ पर हम इसको तोड़ेंगे, क्या करेंगे, इसको तोड़ेंगे तो तीन सौ इकहत्तर को, तीन सौ इकहत्तर, थ्री हंड्रेड सेवेंटी वन को फैक्टर करिए कि किससे कैंसिल होने वाला है, किससे कैंसिल होगा, three seventy one, three seventy one किससे कैंसिल होने वाला है बताइए। अगर इसको हम देखिए कैंसिल कर रहे हैं थ्री सेवेंटी वन को, तो मान लीजिए किससे जाएगा, हाँ सेवन फाइव जो थर्टी फाइव, सेवन थ्री जा, तो कितना आ गया, यहाँ पर क्या आ जाएगा, जहाँ वाई लिखा है, जहाँ पर वाई लिखा है यहाँ पर क्या लिख लीजिए, वाई लिख लिखिएगा, हाँ इसको हम लिख सकते हैं fifty three into seven, fifty three into seven. तो यहाँ पर वाई की वैल्यू हम क्या मानते हैं, सेवन मान लेते हैं, और यहाँ पर क्या मान लेते हैं, फिफ्टी थ्री। तो यहाँ पर लिख लीजिए वाई बराबर सेवन और जेड बराबर फिफ्टी थ्री। क्यों हम वाई बराबर सेवन लिखे हैं, क्योंकि छोटी संख्या भी यहाँ पर हमारा काम आएगी, इसलिए हम इसको इस तरह लिख लिए हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, अब देख लीजिए ये कर लिए, ये तो आप जानते ही हैं। अब यहाँ पर जहाँ लिखा सेवन, तो यहाँ भी अगर कर लेंगे तो ये हमारी संख्या आ जाएगी क्या, वाई की वैल्यू आई जी, गलत लिख गया था क्या भैया, लगता है बार बार वाई नहीं आना चाहिए, मिसप्रिंट हो गया, थोड़ा सा रहने दीजिए इस सवाल को, क्योंकि गलत लिखा है, वाई दो जगह नहीं होना चाहिए। चलो छोड़ो इसको, गलत हो गया लगता है सवाल लिखने में ये वाला। ये किताब लेके चलते नहीं भैया हम, किताब लेके कहाँ रखेंगे, कहाँ रख पढ़ाएंगे, पेज में लिखना पड़ता है। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए बनाना क्या है आपको, गुणनखंड वृक्ष बनाना है। क्या बनाना है, अब यहाँ पर गुणनखंड लुप्त संख्या नहीं, गुणनखंड वृक्ष के रूप में, के रूप रूप में दर्शाइए।
दर्शाइए। जैसे लिखा है, अब आप लोग जानते हैं तीसरा नंबर सवाल है फोर ट्वेंटी क्या दिया है, फोर ट्वेंटी। तो फोर ट्वेंटी को हम जब लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, फोर ट्वेंटी को ये हमारा एक बॉक्स बन गया ये वाला, इसी को हम करते हैं, मान लीजिए हम कर दिए वन ट्वेंटी, इसको कर लिए two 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 ten, two ten into ये क्या हो गया टू। इसे करिए, जो बड़ा रहे उसी को तोड़ना रहेगा। इसे करेंगे क्या, इसे करेंगे, इसे करेंगे, ठीक, बराबर हम क्या निकाले हैं, two into three into three, two into three into two, two into three into three, two into three, two three two, two three two, three two five seven, five into seven, four twenty का हमारा ये क्या होगा, गुणा करके देख सकते हैं, ठीक है, यही आएगा। देखिए कैसे, टू टू जा, टू टू जा फोर है, टू वन जा टू टू जीरो जीरो है। अब इसको करेंगे तो सेवन सेवेंटी का मल्टीपल थ्री से करेंगे तो कितना आएगा, तीन थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, जीरो कॉमन हो जाएगा। थर्टी फाइव टू जा कितना होता है, सेवेंटी होता है, और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव होता है। तो हमारा वृक्ष के रूप में बन गया ना, इससे वृक्ष के रूप में बना था कौन सा, गुणनखंड, गुणनखंड वृक्ष के रूप में, ठीक। अगला, अगला सवाल इस, इसी प्रकार बनाना है, ठीक है, जैसा बनाए थे भी हम ऐसे आपको ही बनाना है। जैसे लिखा है चार सौ अड़सठ, चार सौ अड़सठ, दूसरा क्या लिखा है एक हज़ार आठ, दूसरा क्या लिखा है और अगला सात सौ पैंतीस, सात सौ पैंतीस, ठीक है। चलिए अब आप थोड़ा सा ये ध्यान दीजिए कि कैसे ये हमारा है, इसको दो भागों में बांटिए। चलिए ये बॉक्स बना लिए तो ये बना दिए, तो दो चौको आठ, नहीं दो दूना चार, दो तिहाई छः, दो चौको आठ। तो यहाँ पर किससे गुण भाग किए थे, दो से ना। अब इसे फिर करिए, देखिए दो इक्कम दो, दो इक्कम दो, दो सत टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ पे लिखेंगे टू, जिससे भाग देंगे उसको यहाँ लिख लेंगे। फिर इससे किससे करेंगे, थर्टीन नाइन जा कितना होगा देख लीजिएगा, थर्टीन नाइन जा, थर्टीन नाइन जा हो जाएगा। आइए इसको हम और कर सकते हैं, थ्री और थ्री, तो हमारा क्या बना, इसके नीचे क्या लिखेंगे, four six eight is equal two into two into three into three, three into three into thirteen, one two three four five, one two three four five, ये होगा इसका, ठीक, इसका ये होगा, ठीक है। अब अगली बात, अब इसका करिए, तो करिए ऐसे, ये कितना हो जाएगा पाँच सौ चार, ये कितना होगा दो, ये कितना होगा दो दूना चार, दो पंचे दस, दो दूना चार, दो आ गया। फिर यहाँ कितने जाएगा, इसको लिख गया होगा ना ये, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो छंग बारह, दो यहाँ लिख जाएगा। ये कितना हो जाएगा, दो छंग बारह, तिरसठ, दो, ये कितना हो जाएगा नौ, और ये कितना हो जाएगा सात। इसे क्या करेंगे थ्री, और ये क्या होगा, ये भी क्या होगा थ्री, थ्री थ्री, ठीक है। तो इसके लिए हमारा क्या बनेगा, two into two into two into two, चार बार टू, दो बार three, three into three into seven, एक दो तीन चार पाँच छः सात, one two three four five six seven, ठीक है। इसका ये बन जाएगा, ठीक है ना। ऐसे बनाने हैं इसको, <clears throat> ठीक है। चलिए किसी को डाउट हो तो बता दीजिएगा फिर, ठीक है। आप लोग बॉक्स देख के घबराया मत करिए, बॉक्स कुछ नहीं होता, बॉक्स के अंदर ही हमें बनाना है खुद, लिखना भी वही चीज़ होता है, ठीक है। जैसे क्या दिया है सेवन थर्टी फाइव, तो सेवन थर्टी फाइव को हम ऐसे लिखेंगे। देखिए टू से नहीं कैंसिल हो रहा है ना, अब देखो हाँ ये किससे कैंसिल, थ्री से कैंसिल हो रहा है क्या, चलिए थ्री से देख रहे थे, तो थ्री वन जा थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन आ गया, ये बॉक्स बन गया। टू होगा तो क्या जीरो, अगर टू, टू से डिवाइड हो तो क्या होगा, जीरो हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, ऐसे ऐसे करो तो थ्री से क्या होगा, मतलब जो नंबर हम क्या करके ऐड करके थ्री से डिवाइड करें, ऐड करने का मतलब जैसे ये नंबर क्या था सेवन प्लस थ्री प्लस फाइव, तो करो कितना है सेवन थ्री टेन बराबर फिफ्टीन आया ना ऐड करने पर, तो फिफ्टीन क्या थ्री की टेबल में आती है। हम थ्री से कैसे पता चलेगा कि थ्री से डिवाइड होगा, तो हमें ये देखना है कि इन संख्याओं का जो अंकों का योग है, डिजिट का जो नंबर सम ऑफ डिजिट है, तो इसे क्या करेंगे seven plus three plus eight बराबर फिफ्टीन, सेवन थ्री टेन हो गया, फाइव फिफ्टीन हो गया। तो क्या जो फिफ्टीन जो जोड़ने पर आया या ऐड करने पर जो चीज़ आई है, क्या वह थ्री से विभाजित होती है? अगर ऐड करने कर या थ्री की टेबल में आता है तो थ्री से विभाजित होगा। देख लीजिए तो आ गया, तो थ्री थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब फाइव टू जा five four nine, nine two eleven, ये नहीं आ रहा, इलेवन क्या फोर थ्री की टेबल में आता है? नहीं आता, तो ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा। अब किससे होगा? ये सेवन से होगा। क्या होगा? सेवन से होगा। कैसे सेवन से होगा? अब सेवन का रूल आप लोग देख लीजिए, थोड़ा सा रूल बीच बीच आता तो बताता हूँ कि सेवन का रूल देखना है तो मतलब जो डिजिट दी रहे, जैसे टू टू फोर फाइव दिया है तो टू फोर फाइव में इकाई के अंक को किसका करना है, इकाई के अंक को दुगना करके, इकाई के अंक को दुगना करके शेष बनी संख्या से घटाने पर, मेरी बात समझिएगा, सात का नियम क्या होता है काटने का, विभाजित करने का, जो संख्या दी हो उस संख्या के इकाई के अंक को, इकाई के अंक को दुगना करके, इकाई के अंक को क्या करिए हम दो गुणे पाँच कर दिए, दुगना करके जो संख्या बची हुई है बनी संख्या उससे घटाते हैं। तो ये कितना हो गया, चौबीस माइनस दस बराबर कितना हो गया, ये आया। तो घटाने पर जो भी संख्या आए, जीरो आए, जीरो या सात का गुणज, क्या है, सात का गुणज, सेवन सात जीरो या सात का गुणज हो तो संख्या क्या होगी, सात से विभाजित होगी। तो ये सात से कट रहा है, सात दूनी चौदह या सेवन टू जा फोर्टीन, तो कैंसिल और इसका मतलब ये पूरी संख्या क्या होगी, सात से कैंसिल हो जाएगी। समझ गए भैया प्यारे बच्चों?
ठीक है, जो रूल में अगर कोई दिक्कत हो, किसी चीज़ का रूल पूछना हो तो आप कमेंट में कर सकते हैं कि सर इस रूल का हमें बता दीजिए, तो हम उसको फिर से बता देंगे लेक्चर में, अगले लेक्चर में। ठीक है, जैसे इसको कह दिया है सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन आया। फिर फाइव से भी कटता, ठीक है, फाइव लास्ट में काट सकता थी, लेकिन चलिए अब इसे भी करेंगे फाइव सेवन जा फोर्टी फाइव, चाहे ऐसे करो, आगे पीछे कोई दिक्कत नहीं है, लिखने का तरीका होना चाहिए बस। इसे क्या लिखेंगे, three into five into seven into seven, ठीक है, three into five into seven into seven, ठीक है, ये बन गया इसका। ठीक, समझ गए। चलिए इंक खत्म हो गई भैया, थोड़ा सा कम चल रही, रुक जाओ। अब आप लोग देखिए, अब आप लोगों को तो ये पता है गुणनखंड कैसे किया जाता है, गुणनखंड करने का तरीका पता है कि उसको ही बताना पड़ेगा हमें। गुणनखंड कैसे किया जाता है, नाइन्थ में सीखे हो, नाइन्थ में भी पढ़ के आए थे लगता है, हम पढ़ाए थे सही बच्चों को। ठीक ठीक, चलिए अगला सवाल क्या कह रहा है, गुणनखंड वृक्ष वाला हो गया, अब हमें गुणनखंड केवल करना है, वृक्ष नहीं बनाना, गुणनखंड करना है। क्या करना है, गुणनखंड। गुणनखंड करेंगे कैसे, वो अपनी विधि जानते हो आप लोग। जैसे कि नाइन फोर फाइव है, क्या है, नाइन फोर फाइव, पहला नंबर सवाल ये है, दूसरा नंबर क्या है, दूसरा है इसी में का, तीसरे नंबर का, सॉरी चौथे नंबर का फर्स्ट है ये, चौथे नंबर का फर्स्ट है छः सौ पचास, ठीक है, छब्बीस चौवालीस, छब्बीस चौवालीस, तिहत्तर चौबीस, तिहत्तर चौबीस, बीस पाँच सत्तर, बीस पाँच सौ सत्तर, ठीक है, इतना करते हैं, पहले इतना कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं जो भी होगा। ठीक है, गुणनखंड करना है तो यहाँ पर क्या लिखे हैं, नाइन फोर फाइव, ये गुणनखंड है हमारा, समझ गए ना आप लोग। तो ये किससे कैंसिल होगी, देखो पहले टू से चेक करते हैं, तो टू से कैंसिल होगा, टू के लिए क्या होगा, जीरो होना चाहिए, दो होना चाहिए, चार होना चाहिए, छः होना चाहिए, आठ होना चाहिए, सम संख्या मतलब होनी चाहिए। और थ्री के लिए क्या होना चाहिए, थ्री का नियम क्या हमारा कहता है कि जो संख्याएँ दी गई हैं उन संख्याओं को जोड़ने पर संख्या के अंकों का योग, अंकों का योग नौ चार तेरह, तेरह पाँच अठारह, नौ चार तेरह पाँच अठारह, नहीं समझ पाए, चलिए देख लीजिए, नौ प्लस चार प्लस पाँच, नौ चार तेरह और पाँच अट्ठारह, तो क्या अठारह जो है थ्री की टेबल में आता है? जी हाँ आता है। जब हाँ आता है तो करिए थ्री से, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर चेक करिए five one six three nine आ रहा है, फिर से कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर देखिए कैंसिल हो रहा है, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अब कैंसिल नहीं होगा, फाइव थ्री एट हो रहा है लेकिन एट नहीं कैंसिल होता, किससे क्या आएगा, फाइव से, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन वन जा सेवन। हम क्या लिख सकते हैं, nine four five is equal three into three into three into five into seven, ये आ गया इसका, ठीक है। छः सौ पचास, छः सौ पचास का देख लीजिए। अब जीरो है तो दो से कैंसिल होगा, तो टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन। अब three two five, five five ten, three से कैंसिल नहीं हो रहा तो फिर किससे कैंसिल करेंगे, फाइव से, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव फाइव जा thirty five, sorry five five twenty five, five one जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थर्टीन तो थर्टीन से कैंसिल होगा, तो हमारा क्या हो जाएगा इसका six five zero is equal two into five into five into thirteen, इसका आंसर हो गया, ठीक है। नोट कर लीजिए इसको। ये दोनों हो गए हमारे। अब क्या बचा ये देखते हैं, इसको भी जो बचा है उसको देख लेते हैं।
छब्बीस चौवालीस। चलिए शुरू करते हैं इसमें भी। फोर लास्ट में टू से कैंसिल होगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, फिर टू आ रहा है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू। अब बताइए क्या कैंसिल होगा किसी से? टू से तो कैंसिल नहीं होगा। थ्री के नियम देखते हैं, six one six one seven seven six thirteen नहीं होगा। थ्री से देखते, फोर से देखते हैं, फोर का नियम क्या होता है? फोर का नियम देख लीजिए। टू का नियम बताया जीरो, देखो two three four five six seven eight nine ten eleven. Two का नियम क्या हो? जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, ऐसे संख्याएं आए सम संख्या, ठीक है, तो दो से विभाजित होगा, विभाज होगा नियम, ठीक है। थोड़ा सा देखो तिरछा लिख दिए हैं, कोई दिक्कत नहीं। थ्री का नियम मेरी बात सुनते जाइए, ध्यान से सुनिएगा तो समझ में आ जाएगा। <clears throat> दो का नियम क्या कहता है कि जीरो अगर इकाई के अंक में, अगर किसी भी संख्या के इकाई के अंक में जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, मतलब कोई भी सम संख्या हो तो वह किससे कैंसिल होगा? दो से विभाजित होगा। तीन का नियम क्या कहता है? कहता है कि अगर दी गई दी गई संख्या के अंकों का योगफल, योग तीन का गुणज हो, तीन का गुणज। देखिए जो संख्या दी हो उस संख्या को पहले अंकों को, ये तो संख्या दी है, अंक नहीं दी, ये तो अंक अलग अलग करके जोड़े जाते हैं। अंक और डी, अंक और संख्या मतलब देख लीजिए, अगर ये हमारा लिखा है तो क्या है, यह एक अंक भी है एक संख्या भी है, और ये लिखा है तो ये संख्या भी है, इसमें कितने अंक?